बारिश के मौसम में दोस्तों पकौड़े मिल जाए तो बारिश का मज़ा दो गुना हो जाता है। वो भी पालक के पकौड़े, टेस्टी भी और हेल्दी भी। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। दोस्तों, पकौड़े बनाने के लिए सबसे पहले मैं बेसन को फ्राई कर लेती हूँ, उससे क्रिस्पी भी होते हैं और तेल भी कम लगता है। तो सबसे पहले बेसन को फ्राई कर लेते हैं सुनहरा होने तक। इसको फ्राई होने के बाद एक साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। जब तक ये ठंडा होता है पालक को कट कर लेंगे। पालक को इस टाइप से कट करना है, ज़्यादा बारीक नहीं करना है, थोड़ा बड़ा-बड़ा ही करना है। अब इसमें मिर्च, लहसुन और अदरक कट करके डाल लेंगे। दो से तीन प्याज अपनी क्वांटिटी के अकॉर्डिंग बारीक कट करके डाल देंगे। अब इसमें जो फ्राई किया हुआ बेसन है उसको भी ऐड कर देंगे। अब इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। मसाले भी आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं, कम ज़्यादा। नमक स्वादानुसार, हल्दी हाफ टी स्पून, लाल मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून, आमचूर पाउडर वन टीस्पून। अब इसमें आधा नींबू ऐड करेंगे, इससे क्रिस्पी भी होते हैं और खट्टा फ्लेवर भी आता है। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रहे, मिक्सचर करते समय पानी ऐड नहीं करेंगे क्योंकि पालक में बहुत मॉइस्चर होता है, इससे वो बिना पानी के ही अच्छे से मिक्स हो जाता है। आप देख सकते हैं लड्डू भी बन रहा है। अब एक फ्राई पैन गरम करेंगे, उसमें डालेंगे तेल। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसको थोड़ा सा बेसन डाल के चेक कर लेंगे। अगर बबल्स आ रहे हैं तो मतलब अच्छे से पक चुका है। अब हम इसमें अपने एक एक करके पकौड़े डाल देंगे और शैलो फ्राई करेंगे। एक बार शैलो फ्राई करेंगे, फिर दोबारा से डीप फ्राई करेंगे। इससे पकौड़े और अच्छे से क्रिस्पी हो जाते हैं। ये बिल्कुल ही ऑप्शनल है। अगर आपको लगता है कि मैं डबल फ्राई करूं तो करना है, नहीं तो ज़रूरी नहीं है। आप एक ही बार में डीप फ्राई कर सकते हैं, लेकिन मुझे ना डबल फ्राई में ही मज़े आते हैं तो मैं तो डबल फ्राई करती हूँ। अब पकौड़े रेडी हैं सर्व करने के लिए। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब।